हाई एवरिवन वेलकम टू माई चाइनल आप सभी का स्वागत है मेरे चाइनल पे यहाँ देखिए डिवाइड क्या चीज़ का डेसिमल्स का डेसिमल्स का डिवीजन डेसिमल्स से करेंगे हम लोग ठीक है यह मैं आज आपको बहुत ही अच्छी तरिके से सिखाऊंगा इसमे फर्स्ट मेठड लगाएंगे शेकेमल्स यहाँ दोनों को अलग-अलग मेठड से हमलोग स्वोल्ब करेंगे तो इसमें first method लगाते हैं method number one देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है इस तरह दो points दे रखे हो दोनों में याने कि division में भी और divisor में भी तो आप क्या करेंगे method number one में यहाँ पे देखिए point के बाद कितनी digits है one और यहाँ पे देखिए points के बाद कितनी digits है कि इन दोनों को balance करेंगे तो यहाँ पे 2 है तो इधर भी points के बाद 2 करेंगे तो क्या यहाँ पे रखेंगे 0 रखेंगे क्या रखेंगे 0 अब देखिए यह दोनों balance हो गए balance होते ही यह जो decimal का sign है वो समाप्त हो गया दोनों का ठीक है decimal का sign बिलकुल खतम हो गया अब हमारे पास division ऐसा बन गया कुछ 550 ठीक है और यह 1375 ठीक है यह situation आगे यानि कि अब हमारा normal division बन चुका है ठीक है अब इसमें normal division बनने के बाद हम लोग असानी से solve कर पाएंगे तो solve कीजिए इसको यहां 13 है और यहां 5 दूनी 10 यानि कि हम इसे 2 से multiply कर सकते हैं 550 को तो 2 से multiply कर देंगे यह 0 का 0 ठीक है और 5 दूनी 10 सब को multiply कर रहा हूं मैं 10 का 0 हासिल 1 5 दूनी 10 और 11 ठीक है यह आया हमारे पास 550 को multiply किया 2 से अब division में हम लोग क्या करते हैं minus तो minus करेंगे 5 में से 0 जाने पे 5, 7 में से 0 जाने पे 7, 3 में से 1 जाने पे 2 और यह 1 में से 1 जाने पे 0 कुछ भी नहीं ठीक है अब क्या करेंगे यहां पे देखिए यह संख्या छोटी हो गई और यह संख्या बढ़ी हो गई तो इस तरह के situation में क्या करते हैं हम लोग यहां पे एक point रखते हैं decimal रखते हैं और यहां पे 0 बढ़ा देते हैं ठीक है यह 0 आप यहां भी बढ़ा सकते हो यही वाला 0 आप समझो कि यहां उतार लिया गया ठीक है यही बढ़ा दो आप तो अब यह हमारे पास क्या आए चुका है 2750 ठीक है अब यह देखिए हम देख लेंगे 25 यानिके यह 5 से कट रहा है 5 और 0 का गुना करेंगे तो 0 ठीक है 0 का किसी भी संख्या से गुना करने पर 0 और 25 तो 25 का 5 हासिल 2 फिर 25 और 2 27 ठीक है तो यह आपका कट गया और इसमें से इसको घटाएंगे तो वी सेल गेट 0 तो यह हमारा आंसर क्या आया 13.75 divided by 5.5 तो हमारा आंसर आ गया 2 decimal 5 ठीक है तो यह आंसर हुआ अब यह तो first का हो गया अब आए second में second देखिए क्या है यहाँ पे कोई संख्या नहीं है पहले ही point और उसके बाद संख्या दे रखिए है ठीक है decimal के बाद तो इस तरह का situation जब आए तो आप लोग क्या करोगे यह देखिए point के बाद याने decimal के बाद एक digit है तो इसको क्या करेंगे याने की multiply कर देंगे 10 से यह हम method number 2 apply कर रहे हैं यहाँ ठीक है method number 2 तो इसको 10 से multiply कर देंगे ठीक है point के बाद एक संख्या है तो उसके लिए हम 10 से कर रहे हैं अगर 2 होती तो 100 से करते जितनी भी होती उतनी 0 हम बढ़ा देते तो इसको भी हम लोग क्या करेंगे 10 से multiply करेंगे तो यह अब जो हमारे पस division बन के आएगी वो किस तरह से आएगी पहले तो यह देख लीजिए multiply करेंगे तो क्या आएगा इसका 0.2 का 10 से करेंगे तो 20 आया है तो 20 आने के बाद इस point को लगाएंगे तो एक digit छोड़कर point लगा तो क्या बन गया यह तो यहाँ पर कितना आ गया 2 आया है ना इसका अब इसी तरह 10.6 को 10 से किये तो कितना आया 1060 तो 1060 आया तो एक digit छोड़कर लगा देंगे तो यहाँ पर यह 106 बन गया ठीक है तो यही वाला हम रखेंगे 106 ठीक है यह point खतम हो गया दोनों के point खतम हो चुके हैं तो अब हमारे पास division क्या बन गया 2 यहाँ पर 106 यह हमारे पास normal division आ गया मुझे उमीद है कि बहुत ही अच्छी तरीके से यह आपको समझ में आ रहा होगा 5 दुनी 10 ठीक है तो यह 10 आ गया फिर क्या कैता division घटा आईए तो घटा दिये तो कितना गया 0 इसके बाद इसको उपर से उतार लेंगे नीचे 3 दुनी 6 कितना गया 6 और 6 में से 6 जाने पर क्या आएगा विसल गेट 0 तो यहीं पर हमारा समात हो गया तो अब आप क्या लिख सकते हैं आपका आंसर क्या गया 10.6 divided by 0.2 is equal to 53 यह आपका आंसर है और मुझे उमीद है कि बहुत ही अच्छी तरीके से यह दोनों 나타स्थ मेत्रक्त आपको समझ में आ गये होगे और इनी दोनों मेत्रक्त से डेसिमल क ost की जाते हैं अगर वीडियू अच्छी लगी है तो करके चैनल और सब्सक्राइब करें वीडियू आपको अच्छी नहीं लगी तो सब्सक्राइब ना करें ओके थेंक्यू बढ़ाय से बेड़ी के लिए भी चाहिए नहीं कि अजाती है